जैहिन दोस्तों कैसे आप सब लोग आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्त होंगे आपके अपने चैनल टीम सिक्षा में आपका दोस्त सही दिल से आपका स्वागत करता है आज 17 जुलाई है आज क्या क्या क्रेंट अफेर अपडेट हुए जो आपके सभी प्रकार की कॉम्प्रेटिव एक्जाम बैंक, FSC, रेलवे, स्टेट लेवल एक्जाम, UPSC इन सब से रिलेटेड जो भी क्रेंट अफेर अपडेट है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेशन किया था उत्तर प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है इसका सही जवाब है लखनव उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव है जिन लोगों ने हमारा पिछला वीडियो ना देखा हो उसका description में मैं playlist का पूरा link आपको देदूँगा आप उससे देख सकते हैं हमारे channel पे general awareness और science की भी वीडियो आते हैं उसका भी list पूरा playlist का list में आपको अपने description box में देदूँगा चली उत्रप्रदेश की राजधानी लखनव है उत्रप्रदेश के मौजूदा मुख्य मंत्री है योगी आधितनात उत्रप्रदेश के मौजूदा गवर्नर राजपाल है आनंदी बेन पटेल आननी वेन पटेल मद्र प्रदेश के भी अत्रिक्त प्रभान में राजपाल है उत्र प्रदेश के हाई कोट के चीज जश्टिस है गोविंद माथुर गोविंद माथुर हाई कोट के चीज जश्टिस है उत्र प्रदेश के चलिए आज ये कोशन से शुरुआत करते हैं भारत सरकार की तरफ से हाल में ही तुर्किमेस्तान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है इसका सही जवाब है ए, विधु पी नायर को तुर्किमेस्तान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है भारत सत्कार द्वारा विधु पी नायर तुर्किमेस्तान में भारत के अगले राजदूत नियुक्ती है वी वर्तमान में विदेश मंत्राले के निर्देशक के रूप में काररत है ये 2002 बैच के विदेश सेवाधिकारी है 2002 बैच के ये इंडियन फॉरेंट सर्विस ओफिसर है इंडियन फॉरेंट सर्विस का ओफिस का मुख्याले नई दिल्ली में है South Block में, वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री S. जैशंकर प्रसाद है Next question, नाबाड ने अपने 49-39 वे इस्थापना दिवस पर पहली बार निम्न में से किसका आयूजन किया है इसका सही जवाब है C. डिजिटल चौपाल नाबाड ने अपने 49 वे इस्थापना दिवस में पहली बार इस डिजिटल चौपाल की आयूजन की है अचा ये डिजिटल चौपाल क्या है? इसमें पहली बार जैसे दूसरे प्रदेशों में जो लोग हमारे भाई रहे रहे थे वो अपने अपने शहर अपने अपने गाउं जो मजदूर भाई वापिस आये हैं आर्थिक गतिविदियों को बढ़ावा मिले नाबाड ने जल समस्या के मद्देन जम्मू कश्मीर और लद्दाक संग्शाची प्रदेशों के लिए एक एक स्प्रिंग शेट आधारित वाटर शेट परियोजना की मन्सूरी दी है नाबाड के अनुसार लेह में तीन कृतम ग्लेशियर बनाने की परियोजना भविश में अप्रिल मई के दौरान इस्थानी लोगों की सिचाई है तू आने वाले मुश्किलों से निजात मिलेगा और इसके लिए 1643 ग्रामिर को लाब पहुचेगा अभी जो नाबाड की जो डिस्टल चौपाल योजना है अभी इसकी सबसे पहले जम्मू कश्मीर और ले जो पहले एक राज्य थे जम्मू कश्मीर पांच अगस 2019 को दो अलग अलग केंदर शासे प्रदेश पर वक्त कर दिया गया उसके बाद से इसमें अभी वहाँ पे डिस्टल चौपाल की शुरुवात की गई है इसके बाद जम्मू कश्मीर और ले के बाद आपका हिमाचल प्रदेश में यह है ऐसे करते हैं सारे प्रदेशों में इसको शुरुवात करना है सुप्रीम कोट कोलिजम ने पंजाब वहर्याना हिमाचल प्रदेश वकलकटा हाई कोट के कितने अतरिक्त जजों को इस्थानिय जज़ बनानी की सिफारिश की है इसका सही जवाब है बी नौ नौ जजों को इस्थानिय ज़़ बनानी की सिफारिश की है हिमाच पश्चिम बंगाल के जो वरतबान में हाई कोट के चील जस्टिस हैं उनका नाम टीबी राधा कृष्णन है सुप्रीम कोट कोलिजम ने पंजाब और हर्याना उच नयाले के साथ अतरिक नियाधीशों के नियुक्ति के प्रस्ताव को उच नयाले के स्थाई नियाधीश के रूप में मंजूरी दे दी है इसमें जो नियाधीश हैं जस्टिस मंजूरी नहरुकॉल, जस्टिस हर्मन सिंग सेटी, जस्टिस अरुण मोंगा, जस्टिस मनोज बजाज, जस्टिस ललिद बत्रा, जस्टिस अरुण कुमार त्याक्ची और जस्टिस हरनेश सिंग गिल शामिल है पशिम मंगाल के हाई कोट के चीफ जश्चिस है वरतमार में टीबी राधा कृष्णन पशिम मंगाल की राजधानी कोलकाता है पशिम मंगाल के मुख्य मंत्री का नाम मम्ताविनर जी है पशिम मंगाल के राजपाल का नाम जगदीश धनकर है हरयाना पंजाब की राजधानी चंडी गढ़, पंजाब के मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंग, राजपाल है वीबी सिंग बंडोर, यहां के Chief Justice है हाईकोट के रवी शंकर जा, रवी शंकर जा जो है वो आपके हर्याना के भी Chief Justice है, हर्याना की राजधानी चंडीगड है हर्याना के मुख्य मंत्री का नाम मनोहर लाल खटर है हर्याना के राजिपाल का नाम सत्देव नारायन आर्या है यहां के भी Chief Justice रवी शंकर जाय है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है और धरमशाला धरमशाला आपकी शीत कालिन धरम राजधानी है और शिमला गृष्म कालिन राजधानी है हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री का नाम जैराम ठाकूर है हिमाचल प्रदेश के राजपाल का नाम बंदारु दत्तार है हिमाचल प्रदेश के मुख्य नयद्हीश का नाम नरायन स्वामी है केंद्री स्वास्थ मंत्राले ने हाल में ही किस बिमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन की मंजूरी प्रदान की है इसका सही जवाब है निमोनिया केंद्री स्वास्थ मंत्राले ने निमोनिया की पहली वैक्सीन की मंजूरी प्रदान की है ये स्वदेशी वैक्सीन होगी ठीके के लिए विशेज समीती की मदद से DGI पूने की कमपनी सीरम इंस्टूट आफ इंडिया द्वारा सौपे एक क्लिनिकल ट्रायल के पहले दूसरे और तीसरे चरण के आकरे की समीक्षा और करने के बाद टीके को बजार में उतारने की अनुमती दी गई है यह टीका इंजेक्शन की मदद से लगेगा स्वास्त मंतराले ने बताया है कि इस टीके का उप्योग निमोनियास के बचाफ के रिए बड़े पैमाने पर किया जाएगा सीरम इंस्टूट ओफ इंडिया ने डीजी आईसाई के टीके के पहले दूसरे तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्राइल में भारत में करने की मन्जूरी ली थी इसका ट्राइल गांबिया में भी हुआ है अब तक क्या था कि निमोनिया का जो था आपको दवा खाते थे उसमें कभी किसी को फाइदा होता था अगर किसी का इम्म्यूटे सिस्टम अच्छा है तो उसको अच्छा रिस्पॉंस आ जाता था लेकिन किसी का अगर ठीक नहीं है तो उसको ये उस लेवल का रिस्पॉंस नहीं आपाता था तो इसलिए ये एक पहली स्वदेशी वैक्सिन होगी ये इंजेक्शन होगा जिससे इसका जो क्लिनिकल ट्रायल है वो कम्प्लीट कर लिया गया है तो अब ये अगर मार्केट में आता है इससे अगर किसी की इम्मिनुटी कम भी है तो उसे भी 95% है उनका वदावा है कि बचा होगा है प्रयास रहेगा हम लोग इस वैक्सिन से प्रयास रहेगा लेकिन ये है कि 95% केसे निमोनिया के अब खतम हो जाएंगे भारत से हाल में ही बंगला देश में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है इसका सही जवाब एक विक्रम दुर्वाई स्वामी राजनाईकों की नियुक्ति में बदलाव किता है भारत सरकार विक्रम दुश्वाई स्वामी को बंगला देश में भारत का नया उचायुक्त नियुक्त की है 1992 के IFS अधिकारी दुरास्वामी फिलहाल अतरिक्त सचिफ के तोर पर तैनात है वो बंगला देश और मेमार के साथ सत अंतरास्टी सम्मेलन और वैश्विक संगटुनों की जिम्मेदारी समालते हैं इससे पहले वो भारत प्रशांत मामले भी देख रहे थे 2012 से 2014 तक विदेश मंत्राले में अमेरिकी प्रभाव में सयुक सचे पद पे भी काम किये हुए है Indian Foreign Service का Headquarter आपका नई दिल्ली में है नई दिल्ली के South Block में है भारत के विदेश मंत्री है S.J. शंकर प्रसाद Next question पत्रिका दलैसंट की एक रिपोर्ट के मुताबित सदी के अंतक भारत की अवादी घटकर कितनी हो जाएगी इसका सही जवाब है 1.6 अरब वैज्यानिकों ने ये अनुमान लगाया है कि भारत 2048 तक की अवादी 1.6 अरब हो सकती है फिर 2100 में 32% की गिरावट के साथ ये अवादी 1.09 अरब रह सकती है वो 2100 भी जैसे 2020 चल गाया है तो 20 साल बाद का उनका है कि भारत की अवादी 1.6 अरब और बढ़ सकती है 2100 जब सरल आएगा तो उस समय 32% की गिरावट ये दिखा रहा है इनकी पत्रिका के अनुसार है Global Warden of Disease Study के आकड़े में बताए गया है भारत इस आकड़े में जो लिया गया था बनाने में भारत, अमेरिका, चीन, जापान तथा सहीद 183 देशों के लिए वैश्विक छेतरी और राष्ठी आवादी उनकी मित्यु दर्व, जन्म दर्व और प्रवासन दर्व का पूर्वानमान व्यक्त किया गया है अध्यन के नुसार भारत में 2017 में कार्य की उम्र वैसकों की आवादी 76.2 करोड थी जो की 21 सो में घटकर करीब 57.8 करोड रह जाएगी Next question, हाल में ही अफगानिस्तान में भारत के अगले राजदूत किसे नियुक्त किया गया है इसका सही जवाब है A. रुतेंद्र टंडन को अफगानिस्तान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है भारती विदेश अधिकारी रुतेंद्र टंडन को अफगानिस्तान में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है वे वर्तमान में जकर्टा के आशियान के लिए भारत के वर्तमान राजदूत विने कुमार के इस्थान पर दी गई है अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है अफगानिस्तान के प्रधानमंदी का नाम डॉक्टर मुहमद अश्रफ गनी है सयुक्त राष्ट द्वारा जारी की गई वार्षिक अध्यन की अनुसार वैश्विक इस्तर पर बीते कई वर्षों में 10 लाग से अधिक लोग कुपोशित श्रेडी में है इसका सही जवाब है पाँच वर्षों में दस लाग से अधिक लोग कुपोशित श्रेडी में आए हैं विश्व खादि सुरक्षा और पोशन के उसमें रिपोर्ट जारी की थी 2019 में तक्रीवन 690 बिलियन लोगों को भुकमरी का सामना करना पड़ा है गौर तलब है कि संक्या 2018 में 10 मिलियन से अधिक थी रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तार पर सभी अपने रूपों से कुपोशन का बोज विश्व के सभी देशों के लिए एक बड़ी चुनौती बन गई है स्वास्त सयुक्त राष्ट जो है इसका हेड़कॉर्टर जो है वो नी यॉर्क में है मुख्याले नी यॉर्क में है जो कि अमेरिका का सबसे बड़ा शहर है United States of America की राजधानी वाशिंग्टन डी सी है वर्तवान में United States of America के राश्पती है डॉनल्ड ट्रम्प United Nation 24 अक्टूबर 1945 में गठन किया गया था Next question हाल में ही लेसेंट द्वारा कितने देशों एवं छेत्रों के लिए वर्ष 2017 से 2100 तक प्रजनन शमता मित्यो दर्व और प्रवासी जन्संक्या परी दिर्श के संदर में वैश्विक पूर्वानवान विशलेशन को प्रस्तुत किया है कितने देश है फ्रेंट्स? इसका सही जवाब है C. 1955 देश एक सो पंचानवे देशों के उपर ये किया गया है कि 2100 में भारत विश्व का सबसे अधिक जन्संक्या वाला देश अभी भारत दूसरे स्थान पर आता है चाइना के बाद इनके लैसेंट अध्यन के अनुसार 21 स्वमे भारत विश्व का सबसे अधिक जनसंक्या वाला देश होगा Next question चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को हाल में ही किस बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है इसका सही जवाब है एशियाई विकास बैंक का एशियाई विकास बैंक का अशोक लवासा चुनाव आयुक्त को हाल में ही उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है एशियाई विकास बैंक ADB ने चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को उपाध्यक्ष बनानी की घोशना किये चुनाव आयुक्त अशोक लवासा ADB में दिवाकर गुपता का स्थान लेंगे दिवाकर गुपता का कारेकाल 31 अगस 2020 को समाप्त होने जा रहा है चुनाओ आयोक्त के रूप में नियुक्ती से पहले अशोक लवासा केंद्री वित्य सचिव के रूप में सेवा निर्वित हुए है इससे पहले बे पर्यावरन वन जलवायू परिवंतर मंत्राले और केंद्री नागरिक उद्धियन मंत्राले में केंद्री सचे भी रह चुके हैं एशिया इविकास बैंक का हेड़कॉर्टर आपका फिलिपीन्स में पढ़ता है आज का question of the dear friends इस रो Indian Space Research Organization की स्थापना किस दिन हुई थी इसका सही जवाब आप हमें comment box में दें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो like करें जाज़ा स्यादा लोगों को share करें और अगर चैनल को पहली बार आ हैं तो subscribe करें थैंक यू जैहिन दोस्तो